जय हिंद साथियों, खास इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए। Chaudhary Bansi Lal university Bhiwani state university है और स्टेट यूनिवर्सिटी में बहुत सारे सीट्स जो है असिस्टेंट प्रोफेसर को देखने के लिए मिल रहा है। असिस्टेंट प्रोफेसर के पद जो है, कई पद जो है रिक्त हैं, उनके बारे में आप सभी से बात करते हैं। जैसे कि आप सभी देख रहे हैं कि ऑलरेडी वेबसाइट पे 10 तारीख से जो है ये स्टार्ट हो रहा है, 10 अप्रैल से। और ये इसमें कितने सीट्स हैं, एज क्राइटेरिया क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्या है, वेतनमान क्या होगा और एग्ज़ाम्स के पैटर्न क्या होंगे और एलिजिबिलिटी आपके क्या होंगे, उन सब पे हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले पॉइंट टू पॉइंट एक देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ हमारे पास है, क्या क्या चीज़ इन्फॉर्मेशन में देखने को मिल रहा है। Recruitment for assistant professor on the basis आप देख रहे हैं कि 10 तारीख से जो है ये स्टार्ट हो रहा है, 10 तारीख इसका डेट है और लास्ट डेट जो है आपका 30 अप्रैल तक ये फॉर्म आप भर सकते हैं। The hard copy of the online application form along with the enclosure must read the office of registration Chaudhary Bansi Lal university Bhiwani. और ये आपको जो है डिटेल आपको जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है अवेलेबल है। ऑनलाइन फॉर्म्स का जो डेट है वो 10 तारीख से लेकर 30 अप्रैल तक आप जो है फॉर्म को भर सकते हैं। पहला ये। दूसरा ये है कि कौन कौन से सीट्स हैं, कितने सीट्स हैं और कौन कौन से पद के लिए है, वो ध्यान से आप लोग देख लें। पहला आप देख रहे हैं कि डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स में जो कि एक अनरिजर्व के लिए है और दूसरा आपके जो है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाले ई एस एम अनरिजर्व के लिए है। वैसे नेक्स्ट है डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश में अनरिजर्व वन है, वन एस सी है, वन बी सी ए है और ब्लाइंड लो विजन्स के लिए देखने को मिलता है। नेक्स्ट है आपका हिंदी में दो सीट अनरिजर्व्ड के लिए है। डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री में एक सीट है अनरिजर्व्ड के लिए। आईसीटी में देख सकते हैं कि दो unreserved, one SC one BCA के लिए है। नेक्स्ट है मैनेजमेंट के लिए एक अनरिजर्व्ड है और एक एससी का है। डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स में दो सीट्स हैं। एमसीएस में है आपका, डिपार्टमेंट ऑफ माइक्रोबायोलॉजी में है, फार्मेसी में है तीन अनरिजर्व, वन एससी और one BCA one BCB post के लिए। ये सभी आप जानते हैं कि हर एक स्टेट का जो है अलग अलग जो है आरक्षण का नेम होता है। जैसे बिहार में ईबीसी लगता है, extremely backward classes, BC one होता है, बीसी टू होता है, ठीक उसी तरह से यहाँ पे अनरिजर्व्ड का है। डिपार्टमेंट ऑफ फिजिकल एजुकेशन में आप देख रहे हैं वन अनरिजर्व का है, वन बीसीबी का है, वन एससी का है। उसी तरह से आगे और देख सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में वन अनरिजर्व्ड के लिए है।
उसके अलावा सीट्स और भी देख लीजिए, पॉलिटिकल साइंस में वन अनरिजर्व्ड है, डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वर्क में है ये सीट्स। इसके अलावा आप कुछ और भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि लेवल टेन है ये, आप सभी जान रहे हैं कि असिस्टेंट प्रोफेसर का एकेडमिक जो लेवल होता है वो टेन होता है। उसके अलावा एलिजिबिलिटी क्या है, वो एलिजिबिलिटी आप देख लीजिए कि एलिजिबिलिटी ए और एलिजिबिलिटी टू बी, दो सेक्शन में एलिजिबिलिटी को रखा गया है कि योग्यता क्या होनी चाहिए। योग्यता है कि 50%, 55% आपके मास्टर डिग्री में होना चाहिए। उसके बाद UGC NET क्वालिफाई आप होने चाहिए, ठीक है। और अगर आपने पीएचडी किया हुआ है तो उसके लिए आप देख सकते हैं कि देखिए अक्सर जो है पीएचडी वाले को प्रायोरिटी मिलता है या जिनका पेपर छपा है नेशनल या इंटरनेशनल जर्नल में उनको। The PhD degree of the candidate has been awarded in regular mode. PhD thesis has been evaluated by the least two external examiners and open PhD viva candidate has been conducted. ठीक है, नेक्स्ट है candidate has published two research paper from his or her PhD workout which at least one is in referred journals. मैंने कहा था ना कि आपको जो है पीएचडी में पेपर होने चाहिए, दो पेपर इनमें मांगा गया है। तो ये एलिजिबिलिटी है। नेट मिनिमम जो एलिजिबिलिटी आप मान के चलिए मास्टर प्लस नेट क्वालिफाई होना ज़रूरी है। और बी देख लेते हैं कि बी में क्या है भाई, बी की एलिजिबिलिटी क्या है। PhD degree obtained from foreign university or institution with ranking among 500 top university। कह रहा है कि दुनिया के कोई भी यूनिवर्सिटी हो या फॉरेन यूनिवर्सिटी जो टॉप 500 रैंक में आता है उससे आपका पीएचडी होना चाहिए। और लास्ट में एक नोट लिख दिया गया है, और उसके अलावा आप नेट तो आपका होना ही चाहिए। The PhD degree shall be mandatory qualification for direct recruitment to the post of professor in university effect from the date of issue notification by the state. मतलब आप ये कह सकते हैं कि पीएचडी डिग्री मैंडेटरी है, जो हर एक यूनिवर्सिटी में मास्टर प्लस नेट या सेट मांगता है। उसके अलावा यहाँ पे एक एक्स्ट्रा आपको देखने को मिल रहा है कि पीएचडी डिग्री मैंडेटरी है। चलिए उसके अलावा और आगे चलते हैं कि क्या-क्या है चीज़ें। जनरल इंस्ट्रक्शन में आप देख सकते हैं वही चीज़ें हैं कि आ, सभी के लिए जनरल इंस्ट्रक्शन है कि मास्टर में मिनिमम 55% जो है आपका होना चाहिए। योग्यता आपको पता चल गया है। उसके अलावा फ़ी है, फ़ी क्या है तो जनरल के लिए और फीमेल के लिए जो स्टेट और नॉन स्टेट्स, जो नॉन स्टेट्स वाले हैं मेल और फीमेल के लिए थाउजेंड रुपीज़ इसका फ़ी है। उसके अलावा जो फीमेल है जो हरियाणा से है उनके लिए 500 है। मेल है अगर बीसी और जो है आप कह सकते हैं रिजर्व कैटेगरी में, उनके लिए मेल के लिए ढाई सौ रुपये हैं और फीमेल के लिए एक सौ पच्चीस रुपया आपको देखने को मिल रहा है। और जो बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ वाले हैं उनके लिए नील है, उनके लिए कोई फ़ी नहीं है। तो ये ओवरऑल जो है मैं ये कह सकता हूँ कि ओवरऑल ये सभी एलिजिबिलिटी था। एलिजिबिलिटी में मैंने पोस्ट, एलिजिबिलिटी, फॉर्म फिलिंग और कौन-कौन फॉर्म भर सकते हैं ये सभी आइडिया आपको मिल चुका होगा। I wish you good luck guys. जो एलिजिबल हैं उनके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।